Hey guys, this is Mohit Chaubey and you are watching knowledge Brook. Knowledge Brook में हम एक नई सीरीज़ पे चर्चा कर रहे हैं जो मुख्य रूप से इंडिया की इकोनॉमिक्स के ऊपर है। मतलब INDIAN ECONOMY के ये एक नॉलेज कैप्सूल के रूप में जो लगभग पाँच से छः मिनट के छोटे-छोटे वीडियोस रहेंगे और इंडियन इकोनॉमिक्स के जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं, जो भी INDIAN ECONOMY से रिलेटेड महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं, उनको हम यहाँ पर प्री प्लस मेंस की दृष्टि से डिस्कस करेंगे। और जिस भी व्यक्ति का जिस भी छोटे-छोटे पॉइंट में जो भी कंफ्यूजन है वह एक छोटा सा वीडियो देख के कंप्लीट हो जाएगा, दूर हो जाएगा। हमने लास्ट वीडियो में जो प्रथम पंचवर्षीय योजना या फर्स्ट Five year plan था उसके बारे में चर्चा की थी। आज हमारा सेकंड Five year plan पर यह एक बहुत ही छोटा सा और महत्वपूर्ण लेक्चर होने वाला है। अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी जरूर दबाएँ ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो उसकी जानकारी आपको मिल सके। चलिए हम जानें सेकंड Five year plan की टाइमलाइन की बात करें तो सबसे पहले यह आया, पहला Five year plan था 1951 से 56 तक और सेकंड Five year plan जो कि पाँच साल के लिए रहेगा 1956 से 61 तक। अब सेकंड Five year plan का मुख्य बिंदु क्या था, मुख्य मुख्य प्रायोरिटी क्या थी? तो फर्स्ट Five year plan में जहां हमने देखा कि इसकी प्रायोरिटी एग्रीकल्चर को थी, क्योंकि जैसे ही भारत स्वतंत्र हुआ सबसे पहले जो मुख्य ज़रूरत थी भारत की वह थी लोगों की भूख मिटाना। अब लोगों की भूख मिटाने का एक जो प्लान था वह काफ़ी सक्सेसफुल रहा था। उसकी सक्सेस रेट देखते हुए अगला जो प्लान बनाया गया वह प्रायोरिटी शिफ्ट कर दी गई थोड़ा सा एग्रीकल्चर से हट के इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ। तो हैरोल्ड डोमर, जिसके बारे में हमने पहले देखा था, जिन्होंने फर्स्ट Five year plan का जो मॉडल है, जो फार्मूला प्रपोज किया था, तो इनके मॉडल को फिर से यूज़ किया गया, लेकिन इनका मुख्य जो काम था वह यही था कि रिसोर्स एलोकेशन, जैसे कि बड़े सेक्टर्स हैं, क्योंकि इंडिया जो है एग्रीकल्चर ओरिएंटेड कंट्री रही है, तो एग्रीकल्चर जैसे सेक्टर्स के लिए हैरोल्ड डोमर मॉडल ही रहा। लेकिन इंडस्ट्री जो था, इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियलाइजेशन के जो मुद्दे थे वह सौंप दिए गए P.C. Mahalnobis Model को। तो P.C. Mahalnobis, जिनका पूरा नाम हम लिखते हैं प्रशांत चंद्र महालनोबिस, इन्होंने भारत में इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए फार्मूले दिए। मतलब एक प्रकार से भारत के इकोनॉमिक्स में, भारत की इकोनॉमी में इंडस्ट्रियलाइजेशन को कैसे इंक्रीज करना है, कैसे एक्सेलरेट करना है, उस पर काम किया। तो मुख्य रूप से अगर हम बात करें तो सेकेंड Five year plan माना जाता है कि P.C. Mahalnobis Model पर आधारित था। अब मुद्दे की बात ये कि कौन-कौन से मुख्य एम्स थे, कौन-कौन से उद्देश्य थे। सबसे पहले जो भारत है इसकी नेशनल इनकम, मतलब राष्ट्रीय आय को लगभग पच्चीस प्रतिशत, ट्वेंटी फाइव परसेंट बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया। इसके अलावा रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन पे फोकस किया गया और रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन में भी जो बेसिक इंडस्ट्रीज़ हैं और जो हैवी इंडस्ट्रीज़ हैं इन पे विशेष फोकस दिया गया। हम हैवी इंडस्ट्रीज़ में स्टील स्टील इंडस्ट्री को समझ सकते हैं, यह एक हैवी इंडस्ट्री भी है, साथ ही बेसिक इंडस्ट्री भी है। आज हम कई सारे देशों में स्टील का एक्सपोर्ट भी करते हैं।
उसके बाद एक्सपांशन एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़, अब भारत का जो रोजगार है वहाँ पे रोजगार वृद्धि के बारे में बात की गई और भारत के युवाओं को रोजगार के अवसर मुहैया हो सकें इस पर काम शुरू हुआ। इसके अलावा reduction of inequality in income and wealth, वहाँ पे कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ पे विशेष गौर किया गया और even distribution of economic power, मतलब जो भी आर्थिक शक्तियां हैं वह सभी के बीच में समान रूप से वितरित हो सकें इस पर ध्यान दिया गया। इसी के साथ ही इनकम, जो आपकी आय है और जो आपकी संपन्नता है उसके लिए, मतलब उसमें जो इनइक्वालिटी है, जो भेदभाव है, उसको कम करने का प्रयास किया गया। इसके साथ ही जो यह प्लान था बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं, इसकी एक मॉडरेट सक्सेस रही, क्योंकि कहीं ना कहीं भारत की जो अर्थव्यवस्था है वह एग्रीकल्चर या फिर कृषि पर आधारित है और देखा गया उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन के दौरान और उनसठ साठ के दौरान कि भारतीय अर्थव्यवस्था को हल्का सा झटका लगा मानसून की वजह से। तो हम बात करें कि क्या रही इस प्लान के अचीवमेंट्स की दर, तो रखा गया था लक्ष्य 4.5% का, मतलब टोटल जो ग्रोथ है इकोनॉमी की 4.5% के लक्ष्य पर रखी गई, लेकिन 4.2% तक की इकोनॉमिक ग्रोथ मेजर करी गई। इस प्रकार हम जानेंगे कि second five year plan moderate success के साथ था, वहीं फर्स्ट Five year plan काफ़ी सक्सेसफुल था और जो लक्ष्य रखा गया था उससे ज़्यादा हमने प्राप्त किया था। सेकेंड Five year plan रहा महालनोबिस मॉडल पर आधारित, फर्स्ट Five year plan था हैरोड डोमर मॉडल पर आधारित। उम्मीद करते हैं कि यह लेक्चर जो कि एक नॉलेज कैप्सूल था आपको अच्छा लगा होगा। आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जहां से आपको इस लेक्चर की पीडीएफ और वीडियो नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। धन्यवाद, जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए knowledge Brook.